इसे अपते रहों में कमपनी ने कई छोटे चेंजस किये थे Fightful से लेक के रिपोर्ट के अकोडिंग तिवेब ली ने इस अपते रहों में कई छोटे चेंजस किये थे ओरिजिनली Cody Rhodes का प्रोमो Dominic वर्सस Semi Zinn के North American Championship match के बाद होने वाला था सेमी जेन और केविन ओंस का बैक्स्टेज सेग्मेंट ओरिजनली जज्जमेंट डेव और ब्लडलेन के वीडियो पैकेजिस के आसपास प्रसारित होने वाला था लेकिन इसे बदल दिया गया रिपोर्ट में ये भी कहा कि बैक्स्टेज सेग्मेंट को भी बदल दिया गया था तो हम चलते अपने नेक्स्ट टॉपिक के और दे रेस्लिंग ब्लॉग के अकोर्डिंग सेमी जेन और केविन ओवन्स के लिए पहले से ही बनाय गए सबी प्लैंस को तब तक के लिए रोग दिया गया है जब तक ये कलियर नहीं हो जाता कि केविन ओवन्स कितने समय तक आउट ओफ एक्शन रहेंगे ये पता नहीं है कि क्या title real in कुछ किया जाएगा या नहीं लेकिन फिलाल summer slam में undisputed tag titles defend नहीं होंगे तो हम चलते अपने final topic के और judgment day nxt में नजर आते हैं अब उनके nxt booking को लेकर एक update समने आया है ringside news के report के according main roster creative judgment day और other main roster superstars के nxt booking में शामिल है पर आपके के reaction आप मुझे कमेंट करके बस सकती होती है आतिक विडिती आतों देखने के लिए धन्देवाद